नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने कहा कि 10 साल पहले दुनिया के कमजोर देशों में भारत की गिनती होती थी। ऐसा माना जाता था कि भारत की स्थिति दक्षिणी अफ्रीका, ब्राजील, तुर्की और इंडोनेशिया जैसे देशों की तरह हो जाएगी। ये देश दुनिया की बोझ बनते जा रहे थे, लेकिन आज 10 साल बाद भारत पांचवी महाशक्ति के रूप में उभर कर दुनिया के सामने खड़ा है। सितंबर 2022 में भारत दुनिया की पांचवी आर्थिक महाशक्ति बन गया। आपको बता दें, उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने कहा कि आज भारत दुनिया में ऊंचाइयों पर क्यों है, हमारा डंका क्यों बज रहा है? ये बस एक बात से बज रहा है, हमारे लोगों की बात कुछ खास है। पहले देश की हालात इतनी खस्ता थी। उन्होंने कहा कि आज दुनिया भारत की तरफ देख रही है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि पहले देश में सरकारी कार्यालयों में दलाल सक्रिय थी, अब भ्रष्टाचारी नहीं है, भ्रष्टाचारी भाग रहे हैं। कोई जमानत पर है तो कोई न्यायालय में है। अब भ्रष्टाचारियों के पास एक ही रास्ता है, कानून का सामना करें। जब किसी को नोटिस मिलता है तो वो सड़क पर क्यों आता है, न्यायालय में क्यों नहीं जाता? ये जब इतना कुछ अच्छा हो रहा है तो मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि लोग क्यों परेशान हो जाते हैं। आपको बता दें कि धनखड़ ने आगे कहा कि मेरा राजनीति से कोई सरोकार नहीं है। राजनीतिक चाहे कैसे भी करे उन्हें अधिकार है, लेकिन बातचीत और बहस नहीं करेंगे ये संभव नहीं है। हम हर किसी को हमारी संस्था को कलंकित करने नहीं दे सकते हैं। आगे उपराष्ट्रपति सोमवार को Kota में सेवानिवृत्त गौरव सम्मान समारोह को संबोधित कर रहे थे। आपको बता दें कि उस, उस समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि बिना बिचौलियों, बिना कटे पैसे आम लोगों तक पहुंच रहा है। ये तकनीक से पहुंचता है। दुनिया की छियासी प्रतिशत ट्रांजैक्शन भारत में होता है। अमेरिका, यूके, फ्रांस और जर्मनी के ट्रांजैक्शन को जोड़ लो तो उससे चार गुना कर लो, फिर भी भारत का नंबर ज्यादा है। आपको बता दें, उन्होंने कहा कि Kota भारत का भविष्य है। Kota में हजारों की संख्या में नवयुवक आते हैं जो अपने भविष्य की ओर देखते हैं और यही युवा दो हज़ार सैंतालीस में भारत को नई ऊंचाई पर लेकर जाएंगे। धनखड़ ने कोचिंग छात्रों से संवाद भी किया। उन्होंने कहा कि सांसद और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला की प्रशंसा है। इस मौके पर केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि सनातन धर्म खत्म करने की साजिश हो रही है। देश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में प्रगति कर रहा है। उन्होंने कहा कि Kota देश का भविष्य संवारता है। लोकसभा अध्यक्ष ओम प्रकाश बिरला ने कहा कि पीएम मोदी के विकसित भारत के सपने को हर भारतीय को पूरा करना है। हम मिलकर काम करेंगे तो विकसित भारत बनाएंगे। चुनौतियों के बीच रास्ते बनाने का अगर कोई काम कर रहा है तो वो भारत है। चुनौतियों का समाधान भारत की धरती से निकलेगा। जितनी मजबूत हमारी विरासत होगी, उस विरासत से आने वाली पीढ़ी प्रेरणा लेगी, उतना ही भारत मजबूत राष्ट्र बनेगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।